ये एक आर्टिकल छपा है डेक्कन हेराल्ड में, spy story, the army officer who took ISI for a ride. जी हाँ, एक आर्मी ऑफिसर जो कि एक्चुअली में आर्मी ऑफिसर नहीं है, ये अपने आप को दिखा रहा था, he was an impostor. इसने आर्मी की ड्रेस पहनी और आर्मी की ड्रेस पहन के फोटो डाल रहा था सोशल मीडिया पे ताकि ये लड़कियों को इंप्रेस कर पाए। ISI को लगा कि ये एक्चुअली में आर्मी ऑफिसर है, ISI ने इसको हायर कर लिया, जबकि ये आर्मी ऑफिसर था ही नहीं। तो इसने ISI को सीधे सीधे बेवकूफ बनाया। ISI जो अपने आप को इतना शाना और इतना चालाक समझता है, उसको एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल ने, एक नॉर्मल ट्रेडर ने बेवकूफ बना दिया। बट मैं यहाँ पे जितेंद्र नाम के पर्सन को जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इसने भी देशद्रोह किया है, इसने भी ISI को इलीगल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने की कोशिश की है। तो ये पूरे की पूरा टॉपिक क्या है, ये जो रिसेंट आप कह सकते हो स्पाइस को पकड़ा गया है पाकिस्तान के, जो कि इंडियन ग्राउंड पे आके इंडिया की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन पाकिस्तान को प्रोवाइड कर रहे थे। अब इसमें लेटेस्ट क्या हुआ है और ओवरऑल यहाँ पे मोडस ऑपरेंडी क्या होती है स्पाइस को, उसको समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपने ये राजी मूवी देखी हो आलिया भट्ट वाली, या फिर एक थोड़ा और स्टैंडर्ड बात करें, हमारे बॉलीवुड में तो चीजें थोड़ा इम्प्रैक्टिकल तरीके से चलती हैं। अगर नेटफ्लिक्स पे एक शो आता है एली कोहेन करके, ये एक इजरायली स्पाई था एली कोहेन, जो कि सीरिया के अंदर इन्फिल्ट्रेट कर गया था और इतना ऊपर पहुंच गया था वहां के डिप्लोमेटिक सर्कल्स में कि सीरिया का राष्ट्रपति इसको डिफेंस मिनिस्टर बना रहा था। बाद में पता चल गया कि ये इजराइल का स्पाई है। उसी प्रकार से हमारी आलिया भट्ट राजी मूवी में जो मिलिट्री जनरल था पाकिस्तान का, उसके घर में बहू बन के घुस गई। लेकिन नॉर्मल करके इसमें जो स्पाइज होते हैं ना, वो इतने डीप नहीं पेनिट्रेट कर पाते। ये बस ग्राउंड लेवल के एसेट्स होते हैं जो कि बेसिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडियन गवर्नमेंट के लिए वो हर बंदा स्पाई होगा जो कि कराची में या फिर इस्लामाबाद में या फिर बलोचिस्तान में जो भी पाकिस्तानी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट्स हैं उनके आसपास सेटल्ड हो और वहां पे पाकिस्तान की मिलिट्री मूवमेंट को इंडियन अथॉरिटीज को रिपोर्ट कर रहा हो, तो ऐसा बंदा भी हमारे लिए बहुत काम का है। उसी प्रकार से इंडियन मिलिट्री की मूवमेंट्स को ट्रैक करने के लिए ओवरऑल पाकिस्तान ने भी हो सकता है अपने कुछ एसेट्स को यहाँ पे डिप्लॉय कर रखा हो भारतीय साइड पे, और कुछ इस प्रकार का एसेट जितेंद्र भी था यहाँ पे। तो इस प्रकार के एसेट्स इंडिया और पाकिस्तान दोनों की इंटेलिजेंस एजेंसीज डिप्लॉय करती हैं। हुआ क्या, ये सब शुरू हुआ आपका 2016 में। एक्चुअली में जो राजस्थान का आदमी है जितेंद्र, इसने इंडियन आर्मी की ड्रेस पहनी, यूनिफॉर्म पहनी, सोशल मीडिया पे अपनी फोटो डाली। क्यों? क्योंकि ये लड़कियों को इंप्रेस करना चाहता था, लड़कियों के पीछे ये पागल था। अभी लड़कियां तो इंप्रेस नहीं हुई, बट ISI इनसे इंप्रेस हो गया। ISI ने क्या किया कि एक लड़की के माध्यम से इससे कांटेक्ट किया। उस लड़की का नाम था पूजा। पूजा ने इससे कांटेक्ट किया किसके थ्रू? फेसबुक के थ्रू। बाद में व्हाट्सएप नंबर भी शेयर हो गया होगा। तो बड़े लंबे समय तक तो पूजा जी से हेलो हाय चली होगी, मैसेज पे बातचीत चली होगी, फोन पे बातचीत चली होगी। बाद में पूजा की तरफ से पैसे भी आने लगे और ओवरऑल जितेंद्र इनको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने लगे। अब जितेंद्र इंफॉर्मेशन कैसे प्रोवाइड करने लगे? जितेंद्र आर्मी के पर्सन तो थे नहीं, और यहाँ पे ISI को लग रहा था कि उन्होंने इंडियनarmy के एक सर्विसमैन को पकड़ लिया है, एक सर्विसमैन को हनी पॉट कर लिया होता है ना। देखिए हनी ट्रैप्स जबरदस्त होते हैं, बहुत सारी दुनिया भर की armies including Pakistan, Israel, India honey traps इस्तेमाल करती हैं। हनी ट्रैप्स का मतलब क्या होता है कि एक खूबसूरत सी लड़की की आपसे बात करवा देंगे और वो आपसे इंफॉर्मेशन उगलवाएगी। इजराइल ये बहुत करता था, हनी ट्रैप करता था, एक लड़की भेजता था, जो अपोनेंट होता था वो उस लड़की के प्यार में फ्लैट हो जाता था, बाद में लड़की किसी कोने में ले जाके उसको उड़ा देती थी। तो दुनिया भर की इंटेलिजेंस एजेंसी इस प्रकार के हनी ट्रैप को इस्तेमाल कर रही है। तो यहाँ पे पाकिस्तान के ISI को भी लगा कि ये जो जितेंद्र है ये हनी ट्रैप में फंस गया, हो सकता है फंस भी गया हो, बट ये indianarmy का पर्सन नहीं था। ISI को लगा कि indianarmy का पर्सन, ISI जो इतनी शानी बनती हुई ये भी नहीं पता कर पाई। खास बात यह है कि ये जो पर्टिकुलर पर्सन है जितेंद्र नाम का, जितने भी अकाउंटमेंट्स हैं, इंसिग्निया है, बैजेस हैं, इसने बिल्कुल परफेक्ट जगह पे पहन रखे थे अपनी आर्मी में। परसोना दिखाने में सक्सेसफुल रहा था, ये आर्मी का पर्सन नहीं। अब इसने गलत क्या किया? गलत इसने ये किया कि बाड़मेर में जो भी indianarmy के टैंक मूवमेंट्स थे इनकी फोटो खींच के पाकिस्तान भेजता था, ये सब व्हाट्सएप के थ्रू शेयर करता था। और आपको पता है व्हाट्सएप में एंड टू एंड इंक्रिप्शन है, कोई थर्ड पार्टी उसको पढ़ नहीं सकता। पोखरन की जो पोस्ट में जो आर्मी ऑफिशियल्स के चेंजेस होते थे उनको कैटलॉग करता था, समय समय पे बताता रहता था कि इस समय पे कौन पोस्टेड, इस समय पे कौन पोस्टेड है, फोटो खींच के थ्रू। फिर भाई लोंगेवाला का जो फ्रंटियर बेस है उसकी फोटो में भेजता रहता था व्हाट्सएप के थ्रू। किसके पास? पूजा जी के पास। पूजा जी के साथ इनकी बातचीत हो गई, हो सकता है प्यार हो गया और, और पूजा जी ने इनको पैसे भेजने भी शुरू कर दिए होंगे, तो इनके तो मजे लग गए भाई साहब के। पहले ये शर्ट बेचा करते थे, ठीक है, बाद में पैसे आने लगे इसी काम के और लड़की से भी बातचीत चल रही है। indianarmy के थे नहीं कभी भी। और लंबे समय से काम चालू है, 2016 से ये काम चालू है। और फिर केवल राजस्थान में ही नहीं, इंडिया की बहुत सारी अलग-अलग सिटीज में भी जाके जितेंद्र ने ये पर्टिकुलर काम किया है। अब समझिए, ये मिलिट्री के अंदर नहीं है तो मिलिट्री की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन इसके पास नहीं है, बट ये क्या प्रोवाइड कर रहा है पाकिस्तान को? सिर्फ indianarmy के ट्रक्स कहां से कहां मूव कर रहे हैं, इस पर्टिकुलर पोस्ट पे कौन सा गार्ड स्टेशन है, कौन सा गार्ड स्टेशन नहीं है, छुप के उसकी फोटो खींच लेना, लोंगेवाला के फ्रंट्स पे कितने सोल्जर्स तैनात है, कितने तैनात नहीं है, किस समय पे तैनात है, कौन सी शिफ्ट कितने बजे से कितने बजे चल रही है, इस प्रकार की चीजों की रिपोर्ट देना पाकिस्तान को। और इस प्रकार की चीजों की रिपोर्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इंडियन ग्राउंड पे पाकिस्तानी एसेट्स पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और पाकिस्तानी ग्राउंड पे इंडियन मिलिट्री एसेट्स इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मिलिट्री एसेट्स मतलब स्पाइज, जो कि अपोजिशन की आर्मी की मूवमेंट्स के बारे में दूसरी कंट्री को बताते रहे। अब ये पकड़ा कैसे गया? देखिए, ओवरऑल ISI की रिसेंटली बहुत सारे ऑफिशियल्स indianarmy के द्वारा पकड़े गए। एक ऐसा ही ऑफिशियल पकड़ा गया था लुधियाना में। अब लुधियाना में जो ISI का ऑफिशियल पकड़ा गया था वो क्या कर रहा था? अब ये ISI के ऑफिशियल नहीं हो सकता है इंडिया के किसी इस प्रकार का कोई दूसरा हनी ट्रैप में फंसा लिया हो। तो जो लुधियाना वाला है वो किसी नेहा को मैसेज भेज रहा था और नेहा का फोन नंबर और यहाँ पे पूजा का फोन नंबर सेम था। तो जितेंद्र के लिए वो पूजा थी और किसी और के लिए नेहा थी, किसी और के लिए हो सकता कुछ और फला फना हो, फरीन हो या कुछ भी हो। तो इस प्रकार से पाकिस्तान की आर्मी यहाँ पे लोगों को फंसा के उनको एसेट्स की तरह काम करवाती है। आर्मी ऑफिसर्स को देखिए फंसाना मुश्किल होता है, और खासकर जो एलीट आर्मी ऑफिसर्स होते हैं उनको फंसाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल सा होता है। ओके, अब स्लीपर सेल ही बैठा रखी हो, बिल्कुल ही बचपन से पैदा होते हो तो बात एकदम अलग है। यहाँ पे जितेंद्र के ऊपर अब ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के अंदर तो इल्जाम लगाए गए हैं, इनके ऊपर ये इल्जाम भी लगाए कि इन्होंने एक ऐसी आर्मी यूनिफॉर्म पहुंची जिसके लिए एंटाइटल्ड नहीं। जी हाँ, मेरे और आपके जैसे लोग, हम आर्मी के नहीं हैं तो हम आर्मी की यूनिफॉर्म, आर्मी की इंसिग्निया, आर्मी के बैचेस, आर्मी के अकाउंटमेंट्स हम नहीं पहन सकते। We are not entitled to. At the same point of time Jitendra के ऊपर section 120B of the Indian penal code भी लगाया गया है। Section 120B of the Indian penal code बोलता है पनिशमेंट ऑफ क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी। तो official secrets act, punishment of the criminal conspiracy, ये सब चीजें यहाँ पे जितेंद्र के ऊपर लगाई गई। चूंकि ये एक सिविलियन है, आर्मी ऑफिशियल तो ये वैसे भी नहीं था। तो इस प्रकार से आप कह सकते हो कि जो स्पाइंग होती है वो ग्राउंड लेवल पे काम होते हैं। ज्यादातर जो स्पाइस पोस्टेड होते हैं दूसरे स्पाइस की मदद करना, दूसरे एसेट्स की मदद करना। अब जैसे इस प्रकार के स्पाइस का क्या रोल है, कल की डेट में मान लो पाकिस्तान को इंडिया में कोई टेररिस्ट ऑपरेशन करवाना है तो जो रीइंफोर्समेंट है वो इस प्रकार के स्पाइस पैदा मतलब अवेलेबल करवाएंगे। जैसे मान लो कि मान लो पाकिस्तान को इंडिया की धरती पे कोई टेररिस्ट अटैक करवाना, तो टेररिस्ट भेजेगा, तो उन टेररिस्ट के लिए घर वगैरह ढूंढना, उनको गोला बारूद असला अवेलेबल करवाना, इस प्रकार की चीजें इस तरीके के लोग करने लगते हैं। प्लस मिलिट्री मूवमेंट्स की खबर तो देते ही हैं। तो स्पाइस का नेटवर्क इस प्रकार से काम करता है। छोटी सी न्यूज थी जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस करी। आई होप पसंद आई हो। Thank you so much for watching friends. अगर काम पसंद आ रहा है तो ज्वाइन बटन दबा कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Have a great day friends, good bye, take care.